Hello everyone, welcome back to JE Civil Academy. आज हम बात करने वाले हैं वेस्टर्न रेलवे में निकली हुई वैकेंसी की। वीडियो को पूरा देखिएगा, फिर आप लोग कमेंट करते हो कि ये चीज़ समझ में नहीं आई। अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिख दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जो रिक्रूटमेंट निकला है वो निकला है वेस्टर्न रेलवे की ओर से और ये है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे, ठीक है। और डिपार्टमेंट कौन सा है? डिपार्टमेंट है survey construction department, headquarter office. Starting date है इसकी 24/7/2020, यानी कि 24 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है और 22 जुलाई को इसकी एंडिंग डेट है। अगर वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पे वैकेंसी सभी इंजीनियरिंग ब्रांच के लिए है, सिर्फ उनके नाम अलग हैं। जैसे कि यहाँ पे सारी वैकेंसी है जूनियर टेक्नीशियन एसोसिएट की है, लेकिन वर्क के अकॉर्डिंग उनको डिवाइड किया गया है। जैसे कि हम लोग बात कर रहे हैं अगर कि वर्क्स के लिए यहाँ पे जो वैकेंसी है, नंबर ऑफ वैकेंसी टोटल 19 है और जिसमें जनरल की 10 है, एससी की 3 है, एसटी की 1 है, ओबीसी की 4 है, ईडब्ल्यूएस की 0 1 है। इसी तरह इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो टोटल नंबर वैकेंसी 12 है, यहाँ पे जनरल की 7 है, एससी की 1 है और एसटी की नो वैकेंसी है, यानी कि 0 कोई वैकेंसी नहीं है। ओबीसी की 3 वैकेंसी हैं, इस तरह ईडब्ल्यूएस की 1 वैकेंसी है। अगर नेक्स्ट वैकेंसी की बात करें टेली एंड एसएनटी की, तो टोटल वैकेंसी 10 है, यूआर की इसमें 6, एससी की 1, एसटी की कोई वैकेंसी नहीं है, ओबीसी की 2 और ईडब्ल्यूएस की 1 वैकेंसी है। तो ये सारी नंबर ऑफ वैकेंसी है। अब बात करते हैं इनके क्वालिफिकेशन की कि किसके अकॉर्डिंग क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो अगर हम लोग जूनियर टेक्नीशियन एसोसिएट में वर्क्स की बात करें तो यहाँ पे आपकी क्वालिफिकेशन डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में। इससे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, क्योंकि हर वीडियो में स्टूडेंट्स कमेंट करते हैं कि हम लोग जो फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, students should possess the required academic technical qualification on और before the date of issue of notification apply against the post notified notification. देखिए यानी कि आज नोटिफिकेशन निकला है 22 को, तो 22 तारीख या उससे पहले आपके डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए या फिर डिप्लोमा कंप्लीट होना चाहिए। अगर आप लोग फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट्स हैं, अभी तक आपका कंप्लीट नहीं हुआ है तो आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते। अब बात करते हैं पोस्ट वाइज और उसके क्वालिफिकेशन की। देखिए पहली पोस्ट के बारे में बात करेंगे, बाकी सबके लिए सेम होने वाला है, ठीक है, वो आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पे जूनियर टेक्निकल एसोसिएट वर्क की बात करें तो यहाँ पे होना चाहिए आपको डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग, ठीक है, 3 ईयर डिप्लोमा, क्योंकि लेटरल एंट्री वाले बच्चे अप्लाई नहीं कर पाएंगे यहाँ पे, जो 2 साल का होता है। 3 ईयर डिप्लोमा होना चाहिए, या फिर आपकी बीएससी होगी तब भी चलेगा यहाँ पे, या फिर इक्विवेलेंट होगा तब भी चलेगा, या फिर आपका बीटेक होना चाहिए 4 ईयर, ओके, 3 ईयर बीटेक नहीं चलेगा, 4 ईयर बीटेक।
Okay, four year B Tech होना चाहिए। और इसी तरह अदर स्ट्रीम के लिए भी है, जैसे हम लोग इलेक्ट्रिशियन की बात करें तो यहाँ पे आपका three year diploma mechanical, electrical, electronics या फिर कॉम्बिनेशन इनमें से किसी भी ब्रांच का हो सकता है, या फिर फोर ईयर बीटेक इन सभी स्ट्रीम में। अब बात करते हैं टेली एंड एस एन टी की, तो सेम प्रोसेस है, थ्री ईयर डिप्लोमा होना चाहिए इन्हीं ब्रांच में, electrical, electronics, information, communication, computer science. अब बात करते हैं कौन कौन से स्टूडेंट इसके लिए एलिजिबल हैं। जनरल स्टूडेंट जो डिप्लोमा या डिग्री की बात हो रही है यहाँ पे, या फिर डिप्लोमा या डिग्री में आपके जनरल वालों के साठ परसेंट है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लोग O B C N C L में हैं तो फिफ्टी फाइव परसेंट होना चाहिए, एस सी एस टी वालों के लिए फिफ्टी परसेंट होगा तब भी चलेगा। ओके, तो ये सारे रिक्वायरमेंट अगर आपकी इतनी परसेंटेज हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं अपने कैटेगरी के अकॉर्डिंग। अब बात करते हैं एज लिमिट की। एज लिमिट डेट दे रखी है, इस डेट के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। जनरल की होनी चाहिए यहाँ पे अठारह से तैंतीस के बीच में, ओबीसी की अठारह से छत्तीस के बीच में और एस सी एस टी की अठारह से अड़तीस के बीच में। ओके, अब बात कर देते हैं कि कितना फीस लगने वाला है। जनरल के लिए आपका होने वाला है पाँच सौ रुपये फीस और, और रिफंडेबल होगी चार सौ, जिस तरह आर आर बी जे ई के जो एग्जाम हुए थे ग्रुप डी के उसी तरह से। और अदर जितनी भी कैटेगरी हैं उनके लिए ढाई सौ रुपये होने वाली है सेम प्रोसेस में। अब बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है। देखिए सिलेक्शन प्रोसेस को यहाँ पे तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक तो आपके क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग आपको 55 मार्क्स मिलेंगे, एक्सपीरियंस के आपको 30 मार्क्स मिलने वाले हैं और पर्सनैलिटी इंटेलिजेंस टेस्ट के आपको 15 मार्क्स मिलने वाले हैं। इस तरह टोटल होता है 100। तो हम एक पोस्ट के बारे में बात करेंगे और सेम प्रोसेस होने वाला है अदर पोस्ट के लिए, ठीक है। अगर आपने थ्री ईयर डिप्लोमा किया है सिविल इंजीनियरिंग में, बीएससी अदर जो भी क्वालिफिकेशन है वो कंप्लीट की है, पहला तो क्राइटेरिया ये हो गया। अगर आपके सभी सेमेस्टर में ओवरऑल परसेंटेज फिफ्टी परसेंट से ऊपर है या उसके इक्विवेलेंट है सभी सेमेस्टर में, ये नहीं कि किसी सेमेस्टर में फोर्टी नाइन है तो और किसी में फिफ्टी है तो नहीं चलेगा। सभी सेमेस्टर में जितने डिप्लोमा में छः होते हैं और बीटेक में आठ होते हैं तो सभी में फिफ्टी परसेंट से ऊपर होना चाहिए, तो उसके लिए आपको फिफ्टी मार्क्स मिलने वाले हैं। अगर आपके पास हायर क्वालिफिकेशन है, जैसे कि आपके पास बीटेक है या फिर एमटेक है, तो आपको उसके फाइव मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो इस तरह आपके टोटल मार्क्स हो जाते हैं फिफ्टी फाइव। अगर आप एक्सपीरियंस होल्डर हैं तो आपके लिए और अच्छा है, उसमें आपको थर्टी मार्क्स के चांसेस रहते हैं। एक्सपीरियंस वालों को थर्टी मार्क्स मिलेंगे यहाँ से। थर्टी मार्क्स किस तरह मिलेंगे? अगर आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में, कैटेगरी ए है यहाँ पे, अगर आपका एक्सपीरियंस है रेलवे के अलावा कि, और किसी में तो आपको ट्वेंटी मार्क्स मिलेंगे। अगर रेलवे में एक्सपीरियंस है तो आपको टेन मार्क्स मिलेंगे। अब बात करते हैं पर्सनैलिटी इंटेलिजेंस टेस्ट की। तो पर्सनैलिटी इंटेलिजेंस टेस्ट में आपको फिफ्टीन मार्क्स होगा। फिफ्टी मार्क्स में किस इस तरह होने वाला है, यहाँ पर आपको टेक्निकल नॉलेज पूछी जाएगी, प्रैक्टिकल थ्योरेटिकल नॉलेज होगी, टेस्ट होंगे, स्पेसिफिकेशन, कोडल प्रोविजनल वगैरह से पूछा जाएगा। और साथ ही साथ आपको यहाँ से और साथ ही यहाँ से कैड, कैम, केटी या प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ईटीसी से भी पूछा जा सकता है। तो उस तरह टोटल होते हैं हंड्रेड मार्क्स।
तो यहाँ पे कोई भी रिटर्न एग्जाम नहीं होने वाला, सारा प्रोसेस मेरिट बेस होने वाला है और सबसे ज़्यादा फ़ायदा जिन लोगों को होगा वो होंगे एक्सपीरियंस होल्डर। अगर आपके पास एक साल का भी एक्सपीरियंस है तो इस पोस्ट में अप्लाई कीजिए। अब बात करते हैं कि आपको कितने सैलरी मिलने वाली है। तो जो जेड क्लास सिटी में होंगे उनको पच्चीस हज़ार, वाई क्लास के लिए सत्ताईस हज़ार और एक्स क्लास के लिए तीस हज़ार होने वाली है। सैलरी सभी जूनियर टेक्नीशियन एसोसिएट्स की सेम होने वाली है, वो according to type of city change हो जाएगी। अब बात करते हैं कॉन्ट्रैक्ट ड्यूरेशन की। तो कॉन्ट्रैक्ट ड्यूरेशन आपका सिलेक्शन के बाद स्टार्ट होगा, उसकी डेट होगी 19 नवंबर 2020 तक, लेकिन ड्यूरेशन शॉर्ट है, लेकिन उसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। यहाँ पे लिखा हुआ renew as a fresh contract on a year to year basis, यानी कि इसको आगे भी एक्सटेंड किया जा सकता है। फिलहाल लॉकडाउन की कंडीशन में ज़्यादा जॉब्स नहीं आ रही हैं, तो इस समय ये नीड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपके पास एटलीस्ट एक जॉब होना चाहिए और ख़ासकर आपको एक मौका मिल रहा है रेलवे में काम करने का। अगर आप लोग चाहते हैं अप्लाई करना तो अप्लाई कर दीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहते हैं। अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं आप, उसका रिप्लाई दिया जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जहाँ पे हम लोग एसएससी की जो सीरीज़ हमारी इनकम्प्लीट रह गई है उसमें तीन लेक्चर रह गए हैं जिसमें 75 क्वेश्चन रिमेनिंग हैं लास्ट वाले पेपर के, तो उनको कंप्लीट करने के बाद हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे। कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि नेक्स्ट टॉपिक क्या होना चाहिए, क्या वो एनसीएल के प्रीवियस ईयर पेपर्स होने चाहिए या फिर वो राजस्थान जेई की प्रिपरेशन की प्लानिंग होनी चाहिए। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then keep learning, be happy.